Good evening everyone, good evening. अगर आपको आवाज़ प्रॉपर तरीके से पहुंच रही है तो एक बार मुझे <clears throat> थम्स अप कीजिए कि हाँ आपको आवाज़ पहुंच रही है, और तब तक मैं भी सुन लेता हूँ आवाज़ आ रही है नहीं आ रही। जी good evening, good evening, good evening जी, good evening everyone, good evening. एक जी, नोटिफिकेशन नहीं आती है तो आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना पड़ेगा। टेलीग्राम चैनल के ऊपर आपको शेयर कर दी जाती है वहाँ पे, ठीक है। चलो करते हैं स्टार्ट। आज हम, क्योंकि बिहार वाले स्टूडेंट्स ने काफ़ी मुझे बोला था कि बीपीएससी के लिए जो है आप क्लास स्टार्ट कीजिए, जब तक जो है प्रॉपर तरीके से नोटिफिकेशंस आएंगी और तब तक जो है आप तैयार हो जाएंगे। और <clears throat> ऐसा नहीं है, हम इस क्लास को जो है जैसे आपको मैंने बताया कि मैं हर जो स्टेट के एग्ज़ाम्स को जो है टैकल करूंगा और धीरे धीरे इन क्लासेस को भी हम आगे लेके जाएंगे, ठीक है। तो करते हैं आगे स्टार्ट। जस्ट ए सेकेंड, थोड़ी सी गर्मी हो रही है तो मुझे हम्म, जैकेट उतार लेने दीजिए। हम्म, ठीक है जी जी, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग सबको, ठीक है। तो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं हमारा सेट नंबर वन। तो सेट नंबर वन में हम देखते हैं कि क्या चीज़ें हम रहते हैं। तो सेट नंबर वन को आगे कंटिन्यू करेंगे। सो, आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं, आपको टेलीग्राम चैनल के ऊपर हंड्रेड परसेंट यहाँ पे ज्वाइन करना है, क्योंकि यहाँ पे जितने भी हमारी वीडियो क्लासेस होती हैं वो प्लस उनकी पीडीएफ्स प्लस जो हमारी पेड कोर्सेज की जानकारी वो यहाँ पे शेयर की जाती है टेलीग्राम चैनल के ऊपर, क्लियर। और इंस्टाग्राम के ऊपर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं dr vipan goyal के नाम से। और <clears throat> मेरे दो पेड कोर्सेज आते हैं, the one is the ten thousand M C Q course, और जिसके अंदर जो है हमने chapter wise chapter wise MCQ discuss किए हैं बहुत डिटेल में। और इसके अंदर जो है अलग अलग जो है स्टेट पीसीएस और डिफेंस एग्जाम और एसएससी रेलवे के जो है अलग अलग फोल्डर भी मैंने बनाए हुए हैं और उसके अंदर आपके बोनस क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। और ये जो इस कोर्स के अंदर आपको एक कूपन कोड लगाना है स्टडी टेन, आपको डिस्काउंट मिल जाएगा और ये डिस्काउंट लगा के आप अपना कोर्स परचेज कर सकते हैं। दूसरा है हमारा जीएस कोर्स। जीएस कोर्स हमारा जो है थियोरी कोर्स है। इस थियोरी कोर्स के अंदर आपको कूपन कोड लगाना है वीआईपी 500, आपको डिस्काउंट मिल जाएगा इस कोड को लगा के, क्लियर। और ये थियोरी कोर्स है। अब इन कोर्सेज को आप परचेज कहाँ से कर सकते हैं? दो जगह से, या तो StudyIQ ऐप से परचेज कर सकते हैं या वेबसाइट के ऊपर study I Q dot com. जैसे ही आप इसको ओपन करते हैं, जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आएगा होम पेज और उसके बाद दिखेगा बेस्ट सेलिंग कोर्सेज, यहाँ पे व्यू ऑल का बटन। इस व्यू ऑल के बटन को दबाना, जैसे आप दबाएंगे 10,000 एमसीक्यू कोर्स आपको नजर आएगा तीसरे नंबर पे और चौथे नंबर पे आ जाएगा आपको जीएस कोर्स नजर, क्लियर। अगर आपका एग्जाम 3-4 महीनों में है तो आप 10,000 एमसीक्यू कोर्स को फोकस करेंगे। अगर आपका एग्जाम नेक्स्ट ईयर है तो आप जो है जीएस कोर्स को पहले परचेज करके पढ़ सकते हैं, ठीक है। और जनरल अवेयरनेस के 10,000 एमसीक्यू कोर्स के अंदर आपको कोड यहाँ पे लिखा हुआ है स्टडी 10 और यहाँ पे जीएस कोर्स के अंदर जो है वीआईपी 500 कूपन कोड है, आप लगा के डिस्काउंट लीजिए, अपनी प्रिपरेशन को आगे बढ़ाइए, ठीक है जी। तो start with the first question, जल्दी से जल्दी आंसर बताना है। हम्म, क्वेश्चन है <clears throat> एक्टिंग जजेस आर अपॉइंटेड इन, जो एक्टिंग जजेस होते हैं वो कहाँ पे अपॉइंट किए जाते हैं? एक्टिंग जजेस आर अपॉइंटेड इन, देखिए सुप्रीम कोर्ट के अंदर तो टोटल नंबर आपके जजेस होते ही होते हैं। सुप्रीम कोर्ट का आर्टिकल नंबर कितना है? 124, क्लियर। और हाई कोर्ट, हाई कोर्ट के अंदर जो है जजेस को अपॉइंट कर लिया जाता है, एक्टिंग जजेस को अपॉइंट किया जाता है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? सी ऑप्शन बनेगा। टोटल हाई कोर्ट्स कितनी हैं? 25 हाई कोर्ट्स हैं हमारे देश के अंदर। और एक्टिंग जजेस को अपॉइंट करने वाली जो अथॉरिटी है वो है प्रेसिडेंट। और प्रेसिडेंट जो है कौन से आर्टिकल के दौरान? 224 ए के दौरान। 224 ए के अंदर लिखा गया है कि कभी भी जो प्रेसिडेंट हैं वो किसी भी हाई कोर्ट के अंदर जो है एक्टिंग जजेस को अपॉइंट कर सकते हैं और एज ए हाई कोर्ट जज अपॉइंट कर सकते हैं। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। सी ऑप्शन बनेगा right answer, clear. C option is the correct answer. अब हाई कोर्ट का आर्टिकल नंबर कितना है? 214 है और जो आपका सुप्रीम कोर्ट का 124 आता है। हाई कोर्ट मैंने आपको बताया था एक स्टेट की दो से एक एक हाई कोर्ट जो है दो या दो से ज़्यादा स्टेट्स की कॉमन हाई कोर्ट हो सकती है। सेवंथ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 1956 के दौरान ये लिखा गया है। सेवंथ अमेंडमेंट के अकॉर्डिंग ये भी लिखा गया है कि एक गवर्नर जो है, गवर्नर राज्यपाल दो से ज़्यादा, दो से दो, दो या दो से ज़्यादा राज्यों का कॉमन गवर्नर हो सकता है। और यही हमारा जो है स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट है, यानी कि इसके द्वारा जो है स्टेट्स को दोबारा से बनाया गया था, स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 1956, जिसके अंदर जो है 14 स्टेट्स और 6 यूनियन टेरिटरीज के अंदर जो है हमने देश को बांध दिया था, क्लियर। और दूसरी बात यहाँ पे और याद करते हैं, हाई कोर्ट, हाई कोर्ट के जजेस को, जो हाई कोर्ट के जज का एक्सपीरियंस क्या होना चाहिए, कैसे होता है वो, एक तो ऑब्वियसली बात है सिटीजन ऑफ इंडिया होना चाहिए, ठीक है। और जो है इसने हाई कोर्ट के जज ने जो है आ, मतलब टेन ईयर्स का टेन ईयर्स का जो है आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए एज ए एडवोकेट। और हाई कोर्ट के जज को अपॉइंट कौन करता है? प्रेसिडेंट। किसके साथ कंसल्ट करके? चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। फिर उस स्टेट के गवर्नर के साथ कंसल्ट करके उसको अपॉइंट कर दिया जाता है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा। एक क्वेश्चन आपको बहुत तंग करता है पेपर में, वो होता है सैलरीज और पेंशन के बारे में। तो ध्यान से समझिए, जो आपके फंड होते हैं दो तरीके के फंड होते हैं। एक होता है consolidated fund of India, consolidated fund of India, ठीक है, और एक होता है contingency sorry consolidated fund of India और एक होता है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ स्टेट। ऐसे ही हमारा राज्य में भी फंड होता है, ठीक है, ये होता है राज्य की संचित निधि, राज्य, ठीक है, और यहाँ पे भी संचित निधि लेकिन भारत की। अब एक चीज़ देखिए, जितने भी सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं, चाहे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है और अदरवाइज अदरवाइज कोई भी जज है, उसकी सैलरी जो होगी और पेंशन जो होगी वो सारी की सारी कहाँ से आएगी? आपकी कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से आएगी। लेकिन अगर मैं कहूँ हाई कोर्ट के जज की सैलरी, हाई कोर्ट के जज की जो सैलरी होगी वो आएगी कंसोलिडेटेड फंड ऑफ स्टेट से, लेकिन इसकी जो पेंशन आएगी वो आएगी आपकी कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से। ये कंफ्यूजन रहती है पेपर में, तो हमने कंफ्यूजन नहीं करनी पेपर में। समझ आया जी? समझ आया आप लोगों को? तो ये कंसीडर कंसीडर कर लेना जो पेपर में क्वेश्चन पूछा जाता है। चलिए जी, अगला आंसर बताइए। ऐसे ऐसे वैसे क्वेश्चन जो है ना पेपर में बहुत आते हैं, खास करके बीपी बीपीएससी में, Bihar Public Service Commission में ऐसे इस तरीके के क्वेश्चन बहुत देखने को मिलते हैं। क्वेश्चन देखिए, कौन सा पेजेंट स्ट्रगल जो है उनको बोला जाता है टाइटल दुंगली चोर, दुंगली चोर के नाम से बोला जाता है, जल्दी बताइए जी। दुंगली चोर एक्चुअली क्या है, एक पर्सन थे मोहनलाल पांड्या, एक पर्सन थे मोहनलाल पांड्या, ठीक है, मोहनलाल पांड्या, और ये बहुत ज़्यादा ग्रेट फॉलोअर थे किसके, गांधी जी के बड़े फॉलोअर थे। और ये क्या करते थे, जो खेतों से खेतों से जो है आपका जो है प्याज को चुरा लेते थे। और ये ऑब्वियसली बात है जो है इनकी ही ज़मीनें होती थी, किसानों की ज़मीनें होती थी, लेकिन वो अधीन किसके हो गई थी, ब्रिटिश गवर्नमेंट के अधीन हो गई थी। तो वहाँ से प्याज चुरा के भाग जाते थे, इसलिए इनको दुंगली चोर और जो है अनियन थीफ इनको वर्ड यूज़ किया गया था। और ये जो पर्सन है मोहनलाल पांड्या, ये पर्सन वो है जिन्होंने खेड़ा सत्याग्रह का खेड़ा सत्याग्रह स्टार्ट करवाया था। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, खेड़ा सत्याग्रह को हम क्या कहते हैं, टाइटल दुंगली चोर के नाम से जाना जाता है। खेड़ा सत्याग्रह जो है आपका क्रॉप टैक्सेशन के लिए था, लेकिन उसको स्टार्ट किसने किया था प्रॉपर तरीके से, वो तो किया था महात्मा गांधी जी ने। लेकिन ध्यान रखिए उसको स्टार्ट करने के लिए मेन पर्सन कौन था, Mohanlal Pandya. Mohanlal Pandya was the main person. समझ आया आप लोगों को? तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, बी ऑप्शन बनेगा right answer, Kheda Satyagraha is the correct answer. Clear हो गया?
जी सी ऑप्शन बनेगा राइट, बी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। और वैकोम कहाँ पे है? केरल, केरल के अंदर देखने को मिलता है। बारदोली, बारदोली सत्याग्रह हुआ था और ये गुजरात के अंदर है और यहाँ पे वल्लभ भाई पटेल जी ने सत्याग्रह किया था और यहाँ पे इनको टाइटल मिला था किस चीज़ का? सरदार। सरदार मतलब the head, head of the movement, clear. The Sardar title मिला था, किसने दिया था ये? गांव की महिलाओं ने, the women of the village, clear. और ये अगेन टैक्स के, uh, जो है ये बारदोली सत्याग्रह किसके लिए था? टैक्स के लिए, क्रॉप टैक्सेशन के लिए था। और दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे ये पूछा जाता है कि अगर वहां पे विमेन ऑप्शन ना आया तो क्या टिक करोगे आप? महात्मा गांधी जी को टिक करोगे, ये भी आपको ध्यान रख लेना है, क्लियर। चंपारण सत्याग्रह है 1917 में हुआ था, 1917 में गांधी जी का पहला सत्याग्रह है इंडिया में, इंडिगो कल्टीवेशन के लिए, नील की खेती के लिए था और इसको तीन कथिया लगान भी कहते थे। और तीन कथिया लगान, और इसको गांधी जी को बुलाने लेके कौन आया था? राजकुमार शुक्ला बुला के लेके आए थे कि हाँ यहाँ पे नील की खेती के लिए ज़बरदस्ती करवाई जा रही है, जिससे क्या होता था, क्रॉप तो प्रोडक्शन अच्छी, अच्छी हो जाती थी लेकिन उसकी सॉइल की फर्टिलिटी जो है ख़राब हो जाती थी, ख़त्म हो जाती थी। और उसके बाद तीन कथिया लगान भी इस तरीके से लगता था, जिसके कारण जो है गांधी जी को बुलाया गया और यहाँ पे आके गांधी जी ने सत्याग्रह किया। So this is very important part, clear. तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? बी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। खेड़ा सत्याग्रह को हम कहते हैं दुंगली चोर। क्लियर हो गया आप लोगों को जी? समझ आया? करें आगे, चलिए जी आगे बढ़ते हैं। सरदार विद कलीग्स एंड जो भी है ये खेड़ा सत्याग्रह के अंदर थे जी। Three chambered heart is found in, three chambered heart कहाँ पे मिलता है? ये बट थोड़ा सा अजीब सा क्वेश्चन है। थ्री चैम्बर्ड हार्ट कहाँ पे मिलता है? देखिए हमारे ह्यूमंस के अंदर क्या है फोर चैम्बर्ड, यानी कि मैमल्स के अंदर क्या है फोर चैम्बर, जिसमें हम क्या कहते हैं दो राइट ऑरिकल, राइट वेंट्रिकल और लेफ्ट ऑरिकल और आपका लेफ्ट वेंट्रिकल देखने को मिलता है। समझ आया? तो हाँ, ऑरिकल एंड वेंट्रिकल, तो ये होता है मैमल्स में। और बर्ड्स में क्या होता है? पक्षियों में, पक्षियों में होता है आपका टू चैम्बर्ड हार्ट। पक्षियों में कितना होता है? टू होता है, तीन होता है, चार होता है, हैं? पक्षियों में कितना होता है? पक्षियों में कितना आता है? फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है। और पाइसेस फिशेस के अंदर टू चैम्बर्ड हार्ट होता है। लेकिन एम्फीबियंस के अंदर जो है एक ही कैटेगरी आती है जो आपकी जो है आपकी थ्री चैम्बर्ड हार्ट वाली जो होती है जी, सैलामेंडर वगैरह के अंदर। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा right answer. C option is the correct answer. Salamander वगैरह में देखने को आपको मिलता है थ्री चैम्बर्ड हार्ट, और अदरवाइज रेप्टाइल्स में होता है, रेप्टाइल्स में आपका थ्री चैम्बर्ड हार्ट होता है, क्लियर। लेकिन एक रेप्टाइल ऐसा है जिसके अंदर फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है, वो कौन सा है? That is cockroach. हाँ कॉकरोच, एक सेकेंड, फोर चैम्बर्ड हार्ट जो होता है, हाँ एक सेकेंड रुकिए, एक सेकेंड रुकिए, it's not cockroach. Four chambered heart जो होता है that is in the crocodile. Four chambered heart होता है क्रोकोडाइल के अंदर। समझ आया? तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा right answer. C option is the correct answer. Clear हो गया? हाँ, पहले तो आपको ये बताना था, अब इसके रिलेटेड क्वेश्चंस क्या क्या बनते हैं, ठीक है। मैमल्स हो गया, बर्ड्स के ऊपर दिमाग में मेरे दो तीन क्वेश्चन आते हैं। क्या बर्ड्स की स्टडी को हम क्या कहते हैं? ऑर्निथोलॉजी। क्लियर, ऑर्निथोलॉजी। बर्ड्स को हम और क्या कहते हैं? एविया, एव्स। क्लियर। और एवियन फ्लू का मतलब क्या हो गया? एवियन फ्लू का मतलब क्या हो गया? बर्ड फ्लू हो गया। एच फाइव एन वन जो है आपका वायरस होता है जो बर्ड फ्लू करता है। और बर्ड मैन ऑफ इंडिया किसे कहते हैं? सलीम अली को। Salim Ali is called bird man of India. और सलीम अली बर्ड सेंचुरी कहाँ पे है? वो है गोवा के अंदर। क्लियर, गोवा के अंदर सलीम अली बर्ड सेंचुरी है। पाइसिस की बात है, मछलियों की बात आती है। मछलियों के अगर हम पाल रहे हैं, मछलियों को पाल रहे हैं तो कल्चर कर रहे हैं तो that is called pisciculture. Clear. और अदरवाइज फिशेस की स्टडी को क्या कहते हैं हम? इक्थियोलॉजी, इक्थियोलॉजी कहा जाता है। और फिशेस के लिए रेवोल्यूशन कौन सा हुआ था? ब्लू रेवोल्यूशन हुआ था। क्लियर। एम्फीबियंस क्या होते हैं? जो आपके लैंड के ऊपर भी रह लें और आपके जो है लैंड के ऊपर भी रह लें और वाटर के ऊपर भी रह लें। क्लियर। तो ये they are called amphibian. Plant kingdom में एम्फीबियंस किसे बोला जाता है? ब्रायोफाइट्स को बोला जाता है। प्लांट में ब्रायोफाइट्स को बोला जाता है amphibians of plant kingdom. Clear. तो ये ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। क्लियर हो गया आप लोगों को जी। अच्छा, एक चीज आपको और पूछी जाती है, बर्ड्स के अंदर बोन्स कौन सी होती हैं? न्यूमेटिक बोन्स, न्यूमेटिक बोन्स होती हैं। क्लियर, अंदर खोखली होती है, खाली। एक चीज और है कि जो बर्ड्स होते हैं, पक्षी होते हैं, उनके जो फैदर्स होते हैं, जो फैदर्स होते हैं, ठीक है, फैदर्स जिससे उड़ते हैं, तो वो क्या होते हैं हमारे hands, that is fore limb कहते हैं उनको। जो आपके पक्षियों के फैदर्स होते हैं वो क्या होते हैं? Feathers are modified fore limbs, modified fore limbs होते हैं वो। क्लियर, याद रखना इंपॉर्टेंट है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा right answer. Amphibian is the correct answer. Clear हो गया? हाँ, होलो होती हैं, बिल्कुल होलो होती हैं वो। अगला बताइए, the word Satyagraha was suggested to Gandhi by, ये सदाग्रह वर्ड किसने दिया था? और गांधी जी ने इस वर्ड से निकाल दिया था सत्याग्रह वर्ड। गांधी जी ने इस वर्ड से निकाल दिया था सत्याग्रह वर्ड। क्लियर, ये बताइए सदाग्रह वाज सजेस्टेड बाय, ये वर्ड किसने सजेस्ट किया था? जी, गांधी जी के एक अंकल थे, उनके ग्रैंडसन ने, जिनका नाम था मगनलाल गांधी। मगनलाल गांधी ने ये वर्ड सजेस्ट किया था। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? सी ऑप्शन बनेगा right answer. Maganlal Gandhi is the correct answer. इसमें ज़्यादा कुछ सोचने की जरूरत नहीं है, सिर्फ हमने आंसर टिक करना है। Maganlal Gandhi is the right answer, C option. Clear, Maganlal Gandhi.
अगला बताइए, genetic industry includes, what is the meaning of genetic industry? Genetic industry का मतलब ये होता है कि जीन्स की कॉम्पोजिशन को आप चेंज कर दीजिए, जेनेटिक इंजीनियरिंग कर दीजिए। और ये किस में होता है? जीन्स चेंजेस वगैरह ये प्लांट्स में भी होती हैं और ये एनिमल्स में भी होती हैं। क्लियर? तो इसका मतलब क्या हो गया? इसका मतलब हो गया कि हम एग्रीकल्चर फील्ड के अंदर जो है जेनेटिक इंजीनियरिंग और जेनेटिक इंडस्ट्री के अंदर सारी चीज़ें करते हैं। तो mainly is the agriculture. Clear? क्योंकि प्लांट्स कैटेगरी के अंदर जो है सारी फसलें वगैरह को मॉडिफाई कर लिया जाता है। लाइक फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूँ बीटी कॉटन, बीटी कॉटन, ठीक है, और बीटी ब्रिंजल, इसमें क्या होता है आपके, ये आपकी ट्रांसजेनिक क्रॉप्स होती हैं जिसमें आपकी जेनेटिक कॉम्पोजिशन चेंज कर दी है, क्योंकि इसको बैक्टीरिया के साथ ट्रीट किया गया और इसको जो है उसके रेजिस्टेंट बनाया गया। And this is BT, BT is what, what is BT? This is called Bacillus thuringiensis, Bacillus thuringiensis इसको कहा जाता है। तो ये मॉडिफाइड आपकी जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स होती हैं। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? ए ऑप्शन बनेगा right answer. Clear? Agriculture is the main is the correct answer, agriculture is main. Clear? Answer इसमें ए ऑप्शन बनेगा। अगला बताइए, तुलबुल प्रोजेक्ट जो है ये कहां पे है? तुलबुल प्रोजेक्ट जो है कौन सी रिवर के ऊपर देखने को आपको मिलता है? तुलबुल प्रोजेक्ट कौन सी रिवर के ऊपर देखने को मिलता है? ये देखने को मिलता है झेलम रिवर के ऊपर। आंसर इसमें क्या बनेगा? बी ऑप्शन बनेगा right answer, Jhelum is the correct answer, Jhelum. Clear? और बाकी भी देख लेते हैं, सतलज रिवर के ऊपर है भाखड़ा नंगल डैम। क्लियर? और रावी रिवर के ऊपर है थीन डैम, जिसे आप रंजीत सागर डैम भी कहते हैं। और ब्यास रिवर के ऊपर है जी आपका पोंग डैम, पोंग डैम देखने को आपको मिलता है। सो आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। फिर इनके ऋग्वैदिक नेम याद कर लेते हैं। ऋग्वैदिक नेम, ऋग्वेद में झेलम को बोलते हैं हम वितास्ता, ठीक है। वैसे स्टार्ट कहां से होती है? वेरीनाग पास से स्टार्ट होती है। और ब्यास को कहते हैं विपास। क्लियर? और ये स्टार्ट होते हैं रोहतांग पास से, रावी भी रोहतांग पास से। और इसका जो नेम है that is called Parushni, Parushni. Clear? और सतलज रिवर स्टार्ट होती है राकास लेक मानसरोवर से, और ये है सतुद्री, सतुद्री रिवर इसको कहते हैं। और किस पर्सन ने बोला था कि dams are the temples of modern India? Dams जो टेम्पल हैं मॉडर्न इंडिया के, आधुनिक भारत के, जवाहरलाल नेहरू जी ने ये वर्ड यूज किए थे, ये याद रखना। आंसर इसमें क्या बनेगा? बी ऑप्शन बनेगा correct answer, B option. Clear? और यहाँ पे एक इस क्वेश्चन को बाकी फोकस मत करना, जो चीज ज्यादा फोकस करने वाली है वो आपको ये है कि आपको पूछा जा सकता है कि ये नदियां कैसे हैं। नॉर्थ नॉर्थ से लेके साउथ डायरेक्शन में लगाइए ये पांच नदियां जो आपकी झेलम, रावी, ब्यास, सतलज है। तो याद रखिए झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास, सतलज। मेरे तो मुजबा नहीं याद है ऐसे, J C R B S, मैं ऐसे नहीं याद किया हुआ, झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास, सतलज ऐसे ही मेरे याद है, ठीक है। तो आपको याद करना है कि Jhelum is the north most, फिर उसके बाद चिनाब आ गई, फिर then Ravi, then Beas, then Sutlej. ये आपकी नॉर्थ से साउथ रिवर ऐसे देखने को आपको मिलती हैं, झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास, सतलज। क्लियर? और एक चीज़ आपको और बता दूं कि जब इंडस रिवर के ऊपर एक, अच्छा इंडस जो झेलम रिवर है इसके ऊपर एक और प्रोजेक्ट है किशन गंगा प्रोजेक्ट, जिसे आप नीलम रिवर और नीलम रिवर भी कह देते हैं, किशन गंगा प्रोजेक्ट भी इसको कह देते हैं, झेलम रिवर के ऊपर है। और इंडस वाटर ट्रीटी साइन हुई थी किसके बीच में? इंडिया और पाकिस्तान के बीच में 1960 में, वर्ल्ड बैंक ने करवाई थी। क्लियर, वर्ल्ड बैंक ने करवाई थी, जिसके अंदर पानी डिवाइड किया गया था। जो वेस्टर्न रिवर्स हैं आपकी चिनाब, झेलम, इंडस, ये चली गई थी पाकिस्तान के पास, मतलब इनका पानी पाकिस्तान के पास होगा। और ईस्टर्न रिवर जो है आपकी पूर्वी, सतलज, ब्यास और रावी, ये इंडिया के पास देखने को आपको मिलेंगी। सो ये आपका जो है इंडस वाटर ट्रीटी देखने को आपको मिली थी। समझ आया आप लोगों को? समझ आया आप लोगों को जी? क्लियर हो गया आप लोगों को जी? सो ये आपको राइट आंसर बन जाएगा। चलिए जी अगला आंसर बताइए। Which among the following countries not located on the not located on the western coast of Africa? Africa के वेस्टर्न कोस्ट के ऊपर कौन सी कंट्री नहीं लगती ये पूछ रहा है। वेस्टर्न कोस्ट यानी कि पश्चिमी तट के ऊपर कौन सी जो है कंट्री नहीं लगती। अफ्रीका इज द जो है आपका कॉन्टिनेंट है, तो यहाँ पे देख लेते हैं अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में कौन कौन सी हैं। पहले तो ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन कौन कौन से हैं। Gabon, Liberia, Botswana, Angola. Gabon, Liberia, Botswana, Angola. तो देखिए ये, ये है जी आपका लाइबेरिया इधर आ गया, तो ये वेस्टर्न कोस्ट है, ये वेस्टर्न कोस्ट है, ये ईस्टर्न कोस्ट है, ये तो वेस्टर्न कोस्ट के ऊपर लग रही है, ठीक है। और एक है आपका Angola, so here is the Angola, और here is the Gabon, clear, and one more is the Botswana. Botswana यहाँ पे है, तो ये बिल्कुल मिड में है, ईस्टर्न और वेस्टर्न के मिड में आती है, तो ये वेस्टर्न तो नहीं बनेगी, तो वेस्टर्न कौन सी होगी? लाइबेरिया होगी, गैबोन होगी, अंगोला होगी। तो Botswana is not the part of the western, western side, clear. तो ये बीच में आता है, तो इसका आंसर क्या बनेगा? Botswana is the correct, correct answer, Botswana. So this is not located on the western coast of Africa. Clear हो गया आप लोगों को? बिल्कुल बीच में देखने को आपको मिलती है, बिल्कुल बीच में। क्लियर, आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। एक आपसे पेपर में ये पूछा जाता है यहाँ पे, हाँ, यहाँ पे ये एरिट्रिया, जिबूती, ये जो कंट्रीज हैं, सोमालिया वगैरह, ये हॉर्न ऑफ अफ्रीका में आती हैं, ये पूछा जाता है पेपर में, ठीक है। एरिट्रिया, जिबूती, सोमालिया, ये हॉर्न ऑफ अफ्रीका में देखने को आपको मिलती हैं, तो this is important part, clear जी, ये इंपॉर्टेंट है। बाकी तो दैट्स इट, दैट्स इट, और, और इसमें याद नहीं करना कुछ, हाँ और कुछ नहीं याद करना आपको। चलिए बाकी जो जैसे भी क्वेश्चन बनेगा वैसे हम डिस्कस करेंगे। अगला देखिए, forest research institute is located at. ये क्वेश्चन मैंने कितनी बार आपको एक्सप्लेनेशन में डिस्कस किया है कि ये आंसर इसका फटाफट आप फटाफट बता दो कि इसका आंसर क्या बनेगा। जी जी जी, इसका फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पे है? देहरादून के अंदर है। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। देहरादून के अंदर जो है सर्वे ऑफ इंडिया के हेडक्वार्टर हैं यहाँ पे, और Dehradun is the capital of Uttarakhand, और फॉरेस्ट रिसर्च डिपार्टमेंट तो है ही है। आपका रिमोट सेंसिंग, Indian Institute of Remote Sensing, Indian Institute of Remote Sensing, Indian Institute of Remote Sensing भी यहाँ पे है, और इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ पेट्रोलियम भी है, ये भी पूछा जाता है। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ पेट्रोलियम ये, ये भी कहाँ पे है आपका? देहरादून के अंदर देखने को मिलता है। सो आंसर इसमें ए। फॉरेस्ट के अंदर, फॉरेस्ट की बात करी थी तो मैंने आपको बताया था कि हमारे इंडिया का फॉरेस्ट कवर कितना है अभी 24.39% है। और दूसरी बात ये कि अगर हम एरिया के कंसीडर करके चलते हैं कि सबसे ज़्यादा एरिया फॉरेस्ट का किस में है, तो वो है आपका मध्य प्रदेश। वो कौन सी स्टेट है आपकी? मध्य प्रदेश। अगर हमने बात करी थी परसेंटेज वाइज, परसेंटेज वाइज सबसे ज़्यादा कहाँ पे है? That is in the Mizoram, that is in the Mizoram. Clear, याद रखिए। और बाकी जो हेडक्वार्टर्स हैं वो आपको थोड़े पता बता देता हूं मैं आपको। जैसे न्यू दिल्ली में का, खासी जो पेपर में आता है, जैसे all India malaria, sorry AIIMS तो है ही है, मेन तो एम्स है ही है। मलेरिया के रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है आपका, मलेरिया का रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है all India malaria research institute जो है आपका न्यू दिल्ली के अंदर है। मलेरिया जो होता है, मलेरिया आपका प्लाज्मोडियम के कारण फैलता है, फीमेल एनोफिलीज जो है इसको फैलाती है, फीमेल एनोफिलीज, क्लियर। और मलेरिया के अंदर आपके आरबीसीज और लीवर के ऊपर सबसे ज्यादा इफेक्ट पड़ता है, so this is important one. और भोपाल में तो याद करने की कोई जरूरत नहीं है वैसे, ठीक है, हाँ मतलब बा, बाकी इतना ज़्यादा कुछ याद करने की जरूरत नहीं है। नागपुर में आपको एक, एक पॉइंट पता होना चाहिए, NEERI, that is NEERI, national environment, NEERI is very important, ये बहुत बार पेपर में पूछा जाता है, इट्स नागपुर, नागपुर में नीरी बहुत बार पूछा जाता है। NEERI is national environmental engineering research institute, clear हो गया। National environment engineering research institute देखने को मिलता है। और यहाँ पे आपका कॉटन इंस्टीट्यूट भी है, cotton institute for, cotton institute for research यहाँ पे देखने को आपको मिलता है नागपुर के अंदर। क्लियर, ये आपको याद रखना है। यस, समझ आया? हाँ, 25 अप्रैल मलेरिया डे होता है और 24 अप्रैल क्या होता है? पंचायती राज डे होता है। क्लियर, याद रखिए। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? ए ऑप्शन बनेगा राइट आंसर, ए ऑप्शन। ये है forest research institute Dehradun, this is the, यहाँ पे इंडियन मिलिट्री एकेडमी भी है देहरादून में। चलिए जी अगला आंसर बताइए। Oceanic National Park of India is located in, Oceanic National Park of India is located in, दिखाते हैं आपको। सो, ये है जी आपका oceanic, that is in the Jamnagar, जिसे हम क्या कहते हैं, marine national park Jamnagar near the Kutch area. Clear, याद रखिए, इंपॉर्टेंट है। सो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, that is Kutch area. Clear, answer इसमें डी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। सुंदरबन डेल्टा बनाया जाता है गंगा और ब्रह्मपुत्रा द्वारा। सुंदरबन मैंग्रोव ट्रीज भी हैं, क्लियर। और सुंदरबन मैंग्रोव ट्रीज हैं, और मैंने आपको बताया था मैंग्रोव ट्रीज की जो जड़ें होती हैं वो इतनी ज़्यादा ज़मीन में धंस चली, चली जाती हैं कि पानी का ऊपर जितना मर्जी इफेक्ट पड़ता जाए, पानी के जितना मर्जी पानी जोर से आ जाए तो ये हिलेंगे भी नहीं। मतलब जो सुनामी को रोकने के लिए हमें कौन सी पेड़ लगाने चाहिए, मैंग्रोव्स वगैरह लगाए जाते हैं। तभी आप देखेंगे जितने भी कोस्टल एरियाज हैं वहाँ पे क्या है आपके मैंग्रोव देखने को आपको मिलते हैं। मैंग्रोव जो होते हैं प्लांट्स, उनके रूट्स जो ज़मीन में इतनी धसी होती हैं तो वो सांस कहाँ से लेते हैं, एक्चुअली उनकी रूट्स के अंदर एक जो है पोर्स बने होते हैं जिसे आप क्या कहते हैं, न्यूमेटोफोर्स।
Pneumatophores are use for the respiration in the mangrove plant. Clear, याद रखिए। चिलिका लेक सबको पता है उड़ीसा के अंदर है, उड़ीसा, उड़ीसा के अंदर एक जो है olive ridley turtle, olive ridley turtle आते हैं कहाँ से? साइबेरिया से। और ये क्या करते हैं यहाँ पे, दैट इज मास नेस्टिंग करते हैं, मास नेस्टिंग, क्लियर। और इसको मास नेस्टिंग को क्या बोलते हैं हम? अरीबादा, अरीबदा, अरीबदा बोला जाता है, क्लियर। और मास नेस्टिंग करते हैं ऑलिव रिडले टर्टल। और कहाँ पे? गाहिर माथा बीच, गाहिर माथा बीच, ठीक है, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो आंसर इसमें क्या बन गया जी आपका? डी ऑप्शन। अच्छा, निकोबार भी बता देते हैं, अंडमान निकोबार के बीच में जो है आपका कौन सा डिग्री चैनल है? टेन डिग्री चैनल है। और अंडमान निकोबार की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? Saddle peak, clear, saddle peak. और ये नॉर्थ अंडमान की सबसे ऊंची चोटी है, सबसे ऊंची चोटी, क्लियर। सो आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। क्लियर हो गया आप लोगों को जी? समझ आ रहा है? चलिए चलिए जी, अगला आंसर बताइए। समझ आ रहा है ना तुम्हें? हम्म, बिल्कुल यार, ये मैं, मैं टेन थाउजेंड एमसीक्यू में बहुत सारी चीज़ें जो है रिवाइज करवाता हूँ बच्चों को, सब कुछ है उसके अंदर, बिल्कुल है, ठीक है। टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स के बच्चों को ये सब कुछ ऑलरेडी पता है, मैंने ऑलरेडी इनको डिस्कस कर दिया है। ये नहीं है कि मैं यूट्यूब पे नहीं कराना चाहता, मैं यूट्यूब पे भी सब चीज़ें अपनी आ, मतलब बेस्ट एफर्ट लेके आता हूँ, लेकिन ऐसा नहीं है। बस हाँ ये होता है कि एमसीक्यू कोर्स के अंदर जो वहाँ पे वहाँ पे मेरे को मतलब लिबर्टी है, जितना मर्जी मैं जितना पढ़ पढ़ा सकता हूँ। यहाँ पे दिक्कत ये होती है कि बहुत सारे टीचर्स की और भी क्लास, दिक्कत तो नहीं होती है, मतलब ये है कि क्लासेस बहुत सारी होती हैं जिसके कारण हमें क्लास शॉर्ट करनी पड़ती है, ठीक है। तभी जो है सैटरडे आप देखोगे, सैटरडे जब मेरी मैराथन क्लास होती है, मेरी क्लास के बाद किसी की क्लास नहीं आ रही होती, क्योंकि वो स्पेशल टाइम मैंने लिया हुआ है आप लोगों के लिए कि हाँ उस दिन मैराथन करानी ही करानी है, ठीक है। चलिए, India's first semi high speed train Vande Mataram runs between, कहाँ पे है जी वंदे मातरम ट्रेन जो है पहली बार रन कहाँ पे हुई थी? बिल्कुल सही, इसमें पढ़ाने की जरूरत नहीं है, आप लोगों को पता है, Varanasi to New Delhi, Varanasi to New Delhi, बस इसका आंसर टिक करेंगे हम, ए ऑप्शन टिक करेंगे। समझ आया? चलिए जी अगला देखिए, ये देखो आ, ये है आपकी fastest the New Delhi Varanasi, stoppage Kanpur और प्रयागराज में, ट्रेन फुल नेम ट्रेन एटीन, ये स्पीड है भाई, ये देख लो, पूछ लिए जाते हैं ऐसे क्वेश्चंस, क्लियर। चलिए जी, ये डिफेंस एक्सपो मतलब जो है डिफेंस एक्सपोर्ट वगैरह के लिए जो वेन्यूज़ हुए थे अलग अलग जगह के ऊपर हुए थे, तो ये आपको पूछ रहा है कि कौन कौन सी जगह के ऊपर क्या क्या चीज़ें देखने को आपको मिली थी, कहाँ पे क्या क्या था। देखिए जी 2016 की बात करते हैं तो ये कहाँ पे था, गोवा के अंदर था, ठीक है, ये बनेगा दूसरा ऑप्शन। 2018 में आपका हैदराबाद में था, चौथा ऑप्शन। 2019 में जो था आपका चेन्नई में था, वन ऑप्शन। 2020 में था आपका दैट इज लखनऊ में, तीसरा ऑप्शन। 2413 बनेगा, तो देखो क्या है, 2413 इज द डी ऑप्शन, 2413।
समझ आया? हम्म, 2413 is the correct answer, 2413। Next देखिए जी, वांगला फेस्टिवल जो है ये कहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है? देखिए जब भी ऐसे फेस्टिवल्स के क्वेश्चन आते हैं तो उसको लिख लिया करो, क्योंकि एग्जामिनर के ही क्वेश्चन है ये, मेरे नहीं बनाए हुए, एग्जामिनर ने पूछा गया है तो मैं सीधा सीधा आंसर बताऊंगा इसका। वांगला फेस्टिवल जो होता है जी जी, वांगला फेस्टिवल कौन सेलिब्रेट करता है यहाँ पे इंडिया में कौन सेलिब्रेट करता है? जी बिल्कुल, सन गॉड को, सन गॉड को मानने के लिए, उनको मनाने के लिए ये सेलिब्रेट किया जाता है वांगला फेस्टिवल। और ये कहाँ पे? That is in the Meghalaya, Meghalaya के अंदर सेलिब्रेट किया जाता है। आंसर इसमें क्या बनेगा? बी ऑप्शन बनेगा। समझ आया? बी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। ठीक है जी, बिल्कुल। अगर आप किसी भी स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं तो मैं आपको 100% कह दूं कि अगर आपके पास 10,000 एमसीक्यू कोर्स है और आप Prelims आपका 100% क्लियर होगा, 100% सिर्फ पढ़ने पे है आपके, ठीक है, क्योंकि उसके अंदर मैंने बहुत सारी चीज़ें डिस्कस करता हूँ, अलग अलग लेवल की चीज़ें डिस्कस करता हूँ। क्लियर? Prelims आपका 100% क्लियर होगा, बाकी मेंस आपकी पढ़ाई है, मेंस आपका तैयार करना है, Prelims मेरी जिम्मेवारी है कि मैं कैसे क्लियर करवाऊंगा। ठीक है, चलिए जी। सो वांगला फेस्टिवल कहाँ पे है? That is in the Meghalaya. Answer इसमें बी ऑप्शन बनेगा। मेघालय के अंदर तीन हिल्स होती हैं, गैरो, खासी और जयंतिया। ये तीन हिल्स आपको देखने को मिलती हैं, गैरो, खासी, जयंतिया यहाँ पे, ठीक है। और मिजोरम, मिजोरम के अंदर आपको मैंने बताया था दैम्पा टाइगर रिजर्व है यहाँ पे। मणिपुर में आपकी एक लेक है, that is called Loktak lake, Loktak lake. और यहाँ पे एक फ्लोटिंग नेशनल पार्क है, that is called Keibul Lamjao, Keibul Lamjao floating national park देखने को मिलता है लोकतक के। लोकतक को कंफ्यूज नहीं करना लोनार लेक से। लोनार लेक जो है आपकी कहाँ पे है? महाराष्ट्र में, और ये एक मिटियोरिटिक लेक है और क्रेटर लेक कहते हैं इसको, मिटियोरिटिक लेक, यानी कि उल्का पिंड वगैरह गिरे थे महाराष्ट्र में और यहाँ पे लेक बन गई थी। क्लियर। और त्रिपुरा के अंदर एक मैंने आपको नेशनल पार्क याद करवाया था, clouded leopard national park, national park, ठीक है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? बी ऑप्शन बनेगा right answer, Meghalaya is the correct one. Clear हो गया आप लोगों को जी? बी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर, मेघालय। ये है जी आपका फेस्टिवल जो सन गॉड को मनाने के लिए करते हैं मेघालय वाले पीपल। चलिए जी अगला आंसर बताइए। अल्टीमेट सोर्स ऑफ एनर्जी, जो ऊर्जा होती है फॉसिल फ्यूल्स के अंदर जो है कहां से आती है? देखिए फॉसिल फ्यूल्स का मतलब क्या हो गया? फॉसिल्स किसे कहते हैं? प्लांट और एनिमल्स जब डेड हो जाते हैं तो वो फॉसिल बन जाते हैं। और अदरवाइज फॉसिल फ्यूल जी हम बात करते हैं, फ्यूल वर्ड यूज किया, जैसे आपका ऑयल हो गया, नेचुरल गैस वगैरह हो गया, ठीक है। ये जितने भी फॉसिल फ्यूल होते हैं ये कौन सी रॉक से हमें मिलते हैं? सेडिमेंट्री रॉक से, अवसादी चट्टानों से हमें मिलते हैं, सेडिमेंट्री रॉक से। लेकिन अल्टीमेटली सोर्स ऑफ एनर्जी हमारे इंडिया में, इंडिया में क्या कह रहा हूं मैं, वर्ल्ड में क्या कह रहा हूं, पूरे यूनिवर्स में क्या है आपका? Sun. Sun is the ultimate source of energy. Answer इसमें क्या बनेगा? बी ऑप्शन बनेगा correct answer. Clear, B option. और अगर आपसे पूछा कि सन के पास एनर्जी कहां से आती है, सन के पास आती है न्यूक्लियर फ्यूजन होता है यहाँ पे, नाभिकीय संलयन, ठीक है, नाभिकीय संलयन, hydrogen, sun is a star, star is made up of hydrogen, hydrogen hydrogen मिलते रहते हैं, रिएक्शन करते रहते हैं, फ्यूजन होता रहता है और बहुत ज़्यादा एनर्जी रिलीज होती रहती है। So that's why atom bomb और हाइड्रोजन बॉम्ब में डेंजरस कौन सा है? Hydrogen bomb is dangerous. Why? क्योंकि उसके अंदर चलती है फ्यूजन और एटम बॉम्ब में चलती है फिजन, यानी कि विखंडन चलता है। और जो विखंडन होगा वो फिर भी होता तो नुकसानदायक है, दोनों ही नुकसानदायक होते हैं, लेकिन मोर डेंजरस कौन सा है? Fusion. That's why sun is dangerous, hydrogen bomb is dangerous, क्योंकि उनके अंदर ये कौन सी क्रिया होती है? न्यूक्लियर फ्यूजन, जैसे नाभिकीय संलयन कहते हैं। समझ आया आप लोगों को? तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? बी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। सन की लाइट कितने टाइम में पहुंचती है अर्थ के ऊपर? 498 सेकंड में, यानी कि 8 मिनट 18 सेकंड, क्लियर। और मून की 1.3 सेकंड में, क्लियर, याद रखिए। सो आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर, बी ऑप्शन। ये देखिए जी, बिल्कुल प्रॉपर तरीके से सन की ऊर्जा नहीं आएगी तो फोटोसिंथेसिस कैसे होगा, बाकी चीज़ें कैसे चलेंगी। एक बहुत बढ़िया, ये है सिद्ध राणा। सिद्ध राणा ने एक आंसर दिया है पायरोमीटर। बिल्कुल, आपका सन का टेम्परेचर मापने के लिए पायरोमीटर यूज किया जाता है, जहां पेपर में आ सकता है पायर हीलियोमीटर वर्ड आ सकता है, पायर हीलियोमीटर और पायरोमीटर यूज कर सकते हैं वर्ड। क्लियर हो गया आप लोगों को? बिल्कुल, शाबाश, क्लियर है जी। अगला बताओ, जल्दी से जल्दी अगला आंसर बताओ। रामसर कन्वेंशन जो है आपकी, ये किसके रिलेटेड है? रामसर कन्वेंशन, रामसर कन्वेंशन 1971 में सा-, साइन हुई थी आपकी ईरान के अंदर, क्लियर। और रामसर कन्वेंशन है किसके साथ? वेटलैंड की कंजर्वेशन के साथ। तो आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा, डी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। वेटलैंड के लिए मैंने आपको बताया था वेटलैंड की डे कब होता है? 2 फरवरी को वेटलैंड डे होता है। आंसर इसमें D is the correct answer, wetland conservation. Climate change और ozone layer depletion, ozone layer के लिए हुआ था आपका Montreal protocol, Montreal protocol sign हुआ था 1987 में, क्योंकि अंटार्कटिक के अंदर, अंटार्कटिका के अंदर पहली बार होल देखने को मिला था 1986 में। फिर हमने प्रोटोकॉल साइन किया था कि हाँ ओजोन लेयर डिप्लीशन को बचाना है। क्लाइमेट चेंज के लिए आपका क्योटो प्रोटोकॉल साइन हुआ था, क्योटो प्रोटोकॉल 1997 में। और जो है आपका इफेक्टिवली इन्होंने बोला था कि जितने भी, अ, जो है आपके, अ, मतलब जो आपका धुआं मतलब पोल्यूशन वगैरह है उसको 1990 के लेवल से हमने नीचे करना है। और 37 कंट्रीज को बोला गया था जो आपकी सबसे ज़्यादा मोस्ट इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्री थी, क्लियर, याद रखिए। और पेस्टिसाइड, अ, पेस्टिसाइड पोल्यूशन से बचाने के लिए एक कन्वेंशन हुई थी, रोटरडैम, रोटरडैम कन्वेंशन हुई थी इसके लिए, Rotterdam convention for the pesticide pollution, clear हो गया, पेस्टिसाइड से बचाना है आपको, क्लियर हो गया आप लोगों को जी। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। अब यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस आपको बता देता हूँ। यहाँ पे जो ओजोन लेयर का कॉन्सेप्ट पूछा जा सकता है, ओजोन लेयर कहाँ पे होती है? स्ट्रेटोस्फीयर में, समताप मंडल में। ये वही लेयर है जहाँ पे जेट प्लेन्स चलते हैं। और मैंने आपको बताया कि यहाँ पे होल देखने को मिला कहाँ पे? अंटार्कटिक के अंदर, क्लियर। अंटार्कटिक के अंदर हमारे 3 रिसर्च स्टेशन है, दक्षिण गंगोत्री, भारती और मैत्री। और ऐसा ही हमारा आर्कटिक ओशन के अंदर भी हमारा एक रिसर्च स्टेशन है जिसका नाम क्या है? हिमाद्री।
क्लियर। और हमारे देश में नेशनल जो सेंटर है for the polar ocean, uh, for the polar research area, national centre for polar ocean research area जो है आपका कहाँ पे headquarter, that is in the Goa, that is in the Goa. जो पोलर एरियाज को रिसर्च के लिए हमारा सेंटर है that is in the Goa. Answer इसमें क्या बनेगा आपका जी, आंसर इसमें क्या बनेगा, डी ऑप्शन बनेगा। बिल्कुल, एक बच्चे ने फिर बोला, कहाँ ये बोला है किसने, ये, अ, स्वर्णजीत ने बोला है कि डॉप्सन यूनिट। बिल्कुल ओजोन लेयर को डॉप्सन यूनिट में मेजर किया जाता है। अगेन दो लेयर है, ट्रोपोस्फेरिक और स्ट्रेटोस्फेरिक। जहां पे गुड ओजोन होती है वो स्ट्रेटोस्फीयर समताप मंडल वाली होती है, जिसे आप बैड ओजोन कहते हैं वो ट्रोपोस्फियर वाली होती है जो एसिड रेन करती है, क्योंकि धुआं वगैरह सारा कुछ जो क्लाउड्स वगैरह होते हैं वो कहाँ पे जम जाते हैं, ट्रोपोस्फियर में। क्लाउड, रेनफॉल सब कुछ फिनोमिना, नेचुरल फिनोमिना वहां पे देखने को मिलते हैं। और एसिड रेन जब निकलती है, पहली रेन जो बारिश होती है वो होती है एसिड रेन, वो एक्चुअली कहाँ से निकल रही है, आपकी बैड ओजोन वाली layer that is from the troposphere से निकलती है। समझ आया जी? आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर, वेटलैंड कन्वेंशन। चलिए जी अगला बताइए, अगला बताइए फटाफट। यहां पे पूछ रहा है, हम्म, यहां पे पूछ रहा है जरावा ट्राइब्स जो हैं ये कहां पे हैं, जरवा जनजातियां जो हैं ये कहां पे हैं, ये कहां पे हैं, that is in the Andaman Nicobar island. Andaman Nicobar island में अंडमानीज, निकोबारीज, ओंग, सेंटिनेलीज, सेंटिनेलीज और one more is, one more is there, Jarawa, Shompen, Shompens is there. Clear. तो ये अंडमान निकोबार आइलैंड के अंदर देखने को मिलते हैं। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा। और अरुणाचल प्रदेश में मैं आपको बता दूं, दो चीजें याद करो आप, म-, मौलिंग नेशनल पार्क और नामडाफ नेशनल पार्क, ठीक है, नामडाफ नेशनल पार्क। और यहाँ पे मिशमी ट्राइब्स हैं, मिशमी ट्राइब्स देखने को मिलती हैं। छत्तीसगढ़ में का-, कांगेर वैली नेशनल पार्क देखने को मिलता है, याद रखना है आपको। यहाँ पे छत्तीसगढ़ में लक्षद्वीप की कैपिटल है कावरत्ती, लक्षद्वीप की कैपिटल है कावरत्ती और प्रॉपर तरीके से आइलैंड है लक्षद्वीप। आंसर इसमें क्या बनेगा, डी ऑप्शन बनेगा right answer. Andaman Nicobar island is the correct answer. Clear, Andaman Nicobar island. तो ये है जी आपके, अ, that is Jarawa tribes. Clear, इस तरीके से देखने को मिलते हैं tribal people. Monsoon originate by which of the following winds in India. देखिए जो मानसून होती हैं वो दो आती हैं आपके देश में, एक तो साउथ वेस्ट, अ, मानसून होती है और एक होती है नॉर्थ ईस्ट। लेकिन मेन बारिश जो होती है वो साउथ वेस्ट मानसून से होती है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, ओरिजिनेट कहाँ से होती है, साउथ वेस्ट मानसून से। एक्चुअली क्या होता है कि हमारे यहाँ पे, अ, जो, अ, पार्ट है, यहाँ पे मेडागास्कर वाला पार्ट, मैं हाँ यहाँ से आपकी जो है आपकी वो जो है बारिश उठती है, मतलब हवाएं उठती हैं, हवाएं उठती हैं, नमी ले लेती है। और यहाँ पे आपकी क्या है, वेस्टर्न घाट है, और वेस्टर्न घाट मतलब सह्याद्री है। जैसी है नमी नमी वगैरह ले लेती है, यहाँ से टकराती हैं, सारी बारिश यहाँ पे कर देती है वेस्टर्न घाट में, जिसे यहाँ पे हम क्या कहते हैं, ओरोग्राफिक रेनफॉल कहा जाता है। ओरोग्राफिक रेनफॉल, क्लियर। ये देखिए मानसून का कॉन्सेप्ट बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है, फिर आपको बतानी पड़ेगी यहाँ पे तीन ब्रांचेज होती हैं, बे ऑफ बंगाल वाली अरेबियन अरेबियन ब्रांच होती है, और एक आपकी यहाँ से जो है नर्मदा की साइड पे मुड़ जाती है इस तरीके से। और सबसे ज़्यादा जो बारिश करती है वो आपकी अरेबियन सी वाली अरेबियन ब्रांच करती है, ठीक है। और जो बे ऑफ बंगाल वाली तो मतलब निकल जाती है उधर की साइड पर और थोड़ी देर लेट बाद बारिश करती है। लेकिन एक आपको दो तीन चीज़ें पता होनी चाहिए, जैसे क्वेश्चन बनेंगे वैसे आंसर दूंगा, ठीक है। लेकिन अदरवाइज पूरा मानसून का कॉन्सेप्ट नहीं समझने वाले, दो घंटे का टॉपिक है वो। अब इतना बस याद रखना है, साउथ वेस्ट मानसून जब बारिश करते हैं ओरोग्राफिक रेनफॉल होती है सह्याद्री वेस्टर्न घाट के अंदर, क्लियर। एक क्वेश्चन यहाँ पे एक याद रखिए कि हमारे इंडिया में सबसे ज़्यादा रेनफॉल कौन सी होती है, तो भी आंसर क्या बनेगा आपका, ओरोग्राफिक रेनफॉल। दूसरा पार्ट यहाँ पे ये याद रखना है कि साउथ वेस्ट मानसून जो बारिश करती है वो पूरे इंडिया में करती है, लेकिन एक जगह को छोड़ के, that is the Tamil Nadu. Tamil Nadu में हल्की फुल्की बारिश करते हैं, लेकिन तमिलनाडु फिर भी ड्राई रहता है। लेकिन तमिलनाडु में जो बारिश होती है वो कौन सी बारिश से ज़्यादा होती है, नॉर्थ ईस्ट विंड से होती है, नॉर्थ ईस्ट विंड से, क्लियर, याद रखना है आपको। समझ आया जी? जी जी, ये हाँ बिल्कुल, ये फर्स्ट वीक ऑफ जून वगैरह ये सारे कॉन्सेप्ट उसमें आते हैं। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, ए ऑप्शन बनेगा राइट आंसर, ए ऑप्शन। चलिए जी अगला बताइए, अगला बताओ। हम्म इट्स कॉल्ड चित्रकूट, चित्रकूट जलप्रपात, यानी कि वाटरफॉल जो है ये कहाँ पे है, चित्रकूट, ठीक है। सबसे बड़े कौन से हैं, कुंचिकल, 455, 455 मीटर, वाराही रिवर के ऊपर कर्नाटक में, ठीक है। Jog fall, Gersoppa fall, Mahatma Gandhi fall, ये जो है ये आप बताएंगे कौन सी रिवर के ऊपर है, बता सकते हैं ये कौन सी रिवर के ऊपर है? जोग फॉल, गैरसोप्पा फॉल और महात्मा गांधी फॉल कौन सी रिवर के ऊपर है? सबसे बड़े तो हैं कुंचिकल फॉल, और ये फॉल जो है 289 मीटर हैं, क्लियर। अब यहाँ पे यह है चित्रकूट वाटरफॉल, ये है आपकी इंद्रावती रिवर के ऊपर। आंसर इसमें क्या बनेगा, सी ऑप्शन बनेगा right answer, Indravati, clear. Indravati Chhattisgarh में देखने को आपको मिलते हैं जी, इंद्रावती छत्तीसगढ़ के अंदर।
जी, सी ऑप्शन बनेगा right answer. Clear. Yamuna river जो है गंगा रिवर के साथ मिलती है कहाँ पे? रुद्र सॉरी प्रयागराज में, और जिसे आप इलाहाबाद कहते हैं। यमुना यमुनोत्री ग्लेशियर से स्टार्ट होती है। मंदाकिनी और अलकनंदा, मंदाकिनी और अलकनंदा रिवर मिलते हैं और क्या बनाते हैं? रुद्रप्रयाग। रुद्रप्रयाग में ये मिलते हैं, ठीक है, याद रखिए। नर्मदा रिवर जो है अमरकंटक प्लेटू से स्टार्ट होती है, मार्बल फॉल बनाती है, जबलपुर फॉल बनाती है जबलपुर के अंदर, याद रखिए। और नर्मदा रिवर जो है बिल्कुल सेंटर वाली, सेंटर वाली रिवर है आपके नॉर्थ इंडिया और साउथ इंडिया के बीच में। समझ आया जी? धुआंधार फॉल जिसे हम कहते हैं, बिल्कुल आंसर सही है जी आपका। ये है शरावती रिवर के ऊपर, शरावती रिवर के ऊपर है जोग फॉल, गरसोप्पा फॉल और महात्मा गांधी फॉल्स। इसका आंसर क्या बनेगा आपका? सी ऑप्शन बनेगा right answer. Indravati is the correct answer, Indravati, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जी, ये है चित्रकूट जो है वाटरफॉल्स। क्लियर। चलिए जी आगे बढ़ते हैं, अगला बताओ। नेशनल स्टैटिस्टिकल डे का जो है हमने सेलिब्रेट किया था 29 जून 2020 को, इसका थीम पूछ रहा है क्या था? स्टैटिस्टिकल डे मैंने आपको बताया था, स्टैटिस्टिकल डे जो होता है आपका, स्टैटिस्टिकल डे महात्मा महलनोबिस, पीसी महलनोबिस जी की बर्थ एनिवर्सरी के ऊपर सेलिब्रेट करते हैं। ये वही पर्सन है जिन्होंने सेकंड फाइव ईयर प्लान का कॉन्सेप्ट दिया था 56 से 61 का, और इन्होंने बोला था इंडस्ट्रीज के ऊपर फोकस कीजिए, ठीक है। और इन्होंने नेशनल नेशनल स्टैटिकल इंस्टीट्यूट भी सेलिब्रेट बनाया, कहाँ पे? कोलकाता के अंदर। और ये डे हम सेलिब्रेट करते हैं 29 जून को, जिस दिन पीसी महलनोबिस जी का बर्थ एनिवर्सरी होती है। और इसका जो थीम था that was sustainable development goal, सतत विकास लक्ष्य जो है इनका मेन एम था। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? डी ऑप्शन। समझ आया? डी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर, बिल्कुल जी, डी ऑप्शन बनेगा right answer. Sustainable development goal, sustainable development goal जो है इनका मेन उद्देश्य था, और वो भी कौन से? तीसरा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल और पांचवा। तीसरा क्या था? गुड हेल्थ एंड वेलबींग, मतलब हेल्दी रहना, और जेंडर इक्वालिटी के लिए पांचवा वाला था। और एक चीज़ आपको और बताना चाहूँगा कि जो sustainable development sustainable development word का मतलब क्या होता है कि जो आज आपके पास चीज़ प्रेजेंट है उसको इतना यूज़ कीजिए कि आपके फ्यूचर जनरेशन भी यूज़ कर सके। ऐसा ना हो कि आज आपके पास हवा, पानी, लाइट सब कुछ है तो आप इतना यूज़ कर दो कि ओवर यूज़ कर दो कि फ्यूचर जनरेशन इस चीज़ को देख ही ना पाए। और एक चीज़ आपको और बता दूं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल ये हो गया। और सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात पहली बार किसने करी थी? ब्रंटलैंड ने, ब्रंटलैंड कमीशन ने बात करी थी। और ब्रंटलैंड कौन है? ये ब्रंटलैंड है नॉर्वे के प्राइम मिनिस्टर, जिन्होंने पहली बार बात करी थी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट की तरफ हम ध्यान देंगे। समझ आया जी? तो ये आपको कंसीडर करना है सब पॉइंट्स। चलिए जी पद्मश्री अवार्ड जो है 2020 के अंदर कौन सी एक्ट्रेस को मिला? कौन सी एक्ट्रेस को मिला ये आपको पता ही होगा, that is Kangana Ranaut. Kangana Ranaut, answer इसमें सी ऑप्शन बनेगा, पद्मश्री। ठीक है, चलिए international mother language, international mother language day, hmm international mother language day कब सेलिब्रेट किया जाता है ये बताइए। 25 जनवरी को क्या होता है? 25 जनवरी को होता है NRI day, sorry not N F, NRI day is ninth of Jan. ये होता है national voters day, national voters day, ठीक है। और इंडिया में ही हम बनाते हैं national tourism day, national tourism day, ठीक है। और नेशनल तो टूरिज्म डे होता है, वर्ल्ड टूरिज्म डे कब होता है? वर्ल्ड टूरिज्म डे ये होता है आपका 27 सितंबर को, 27 ऑफ सितंबर, ठीक है, याद रखिए। दिसंबर और इक्कीस और 22 को हो सकता है आपका विंटर सॉल्स्टाइस, विंटर सॉल्स्टाइस कहाँ पे? नदर्न हेमिस्फीयर में, याद रखिए, क्लियर। 21 फरवरी is the correct answer. इसका आंसर क्या बनेगा? Twenty first of Feb, twenty first of Feb is the right answer. समझ आया जी? ट्वेंटी फर्स्ट, जी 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 बिल्कुल ठीक है। और आंसर इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा correct answer, C option, clear. और लैंग्वेज आपको बताया है आर्टिकल 343 में लिखा गया है लैंग्वेज का कॉन्सेप्ट 343 में। सो, ये है जी आपका twenty first of Feb international mothers language day. Clear हो गया आप लोगों को? सो गाइज ये हैं आज के लेक्चर के अंदर क्वेश्चन। बाकी अगर आपको लेक्चर अच्छे लग रहे हैं तो लेक्चर को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, लेकिन टेलीग्राम चैनल के आपको 100% यहाँ पे ज्वाइन करना है dr vipan goyal के टेलीग्राम चैनल के ऊपर। यहाँ पे मेरे साथ जो है एक लाख तैंतीस हज़ार प्लस बच्चे मेरे साथ जुड़े हुए हैं, तो आप भी आके यहाँ पे जुड़ सकते हैं। सारे लेक्चर, पीडीएफ, पेड कोर्सेज की जानकारी यहाँ पे शेयर की जाती है और आप मुझे पर्सनली इंस्टाग्राम के ऊपर मैसेज कर सकते हैं और यहाँ पे जुड़ सकते हैं मेरे साथ। और मेरे दो कोर्सेज आते हैं, one is a ten thousand MCQ course, जैसे हमने अभी डिस्कस किया ऐसे ही हम यहाँ पे चैप्टर वाइज एमसीक्यू डिस्कस करते हैं बहुत डिटेल में। चैप्टर वाइज तो करते ही करते हैं, अलग से मैंने अलग से फोल्डर भी बनाए हैं स्टेट पीसीएस के लिए, एसएससी एसएससी रेलवे के लिए और आपका जो है आपका डिफेंस एग्जाम्स के लिए भी इसके अंदर एक अलग फोल्डर बना बनाए हुए हैं मेरे द्वारा। और इस कोर्स के अंदर आपको एक कोड लगाना है स्टडी टेन, आपको डिस्काउंट मिल जाएगा इस कोड को लगा के। और दूसरा कोर्स है हमारा जीएस कोर्स। जीएस कोर्स हमारा जो है थियोरी कोर्स है और इस थियोरी कोर्स के अंदर आपको कूपन कोड लगाना है वीआईपी 500, आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। और आप इन कोर्सेज को परचेज कहाँ से कर सकते हो? दो जगह से, या तो StudyIQ ऐप से कर सकते हैं या वेबसाइट से कर सकते हैं study I Q dot com. जैसे ही आप इसको ओपन करते हैं, जैसे ही आप इसको ओपन करते हैं आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आएगा यहाँ पे होम पेज, यहाँ पे आपको दिखेगा बेस्ट सेलिंग कोर्सेज, यहाँ पे व्यू ऑल का बटन। इस व्यू ऑल के बटन को जैसे आप दबाओगे तीसरे नंबर के ऊपर आपको दिखेगा टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स और चौथे नंबर के ऊपर आपको नजर आएगा जीएस कोर्स। 10,000 एमसीक्यू कोर्स के अंदर आपको जो है स्टडी टेन कूपन कोड लगाना है और इसके अंदर जो है वीआईपी 500 कूपन कोड लगाना है जीएस कोर्स के अंदर।
अगर आपका एग्जाम तीन चार महीनों में ही है तो आपको टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स जो है टिप्स पे कर लेना है, अच्छे से पढ़ लीजिए, बहुत अच्छे से पढ़ लीजिए टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स। अगर आपका एग्जाम जो है नेक्स्ट ईयर है और बेसिक से पढ़ना चाहते हैं तो आप जीएस कोर्स को परचेज करेंगे। लेकिन अगर आपका एग्जाम तीन चार महीने में ही होने वाला है ना तो आपको टेन थाउजेंड ही फॉलो करना है, ध्यान से रखना, ठीक है। और आपका नेक्स्ट ईयर एग्जाम है तो जीएस कोर्स को परचेज करना है, क्लियर। सो गाइज ये है आज के लेक्चर के अंदर क्वेश्चन। तो thank you so much and so good luck guys, take care and bye bye, जय हिंद। कल सुबह मिलेंगे नौ बजे। Thank you so much, good luck.